तो पचास हज़ार का बजट जो है एक परफेक्ट बजट है किसी भी फ्लैगशिप या प्रीमियम सेगमेंट के स्मार्टफोन को खरीदने के लिए। तो मैंने इस वीडियो में पांच ऐसे स्मार्टफोन रखे हैं जो कम से कम आपको देखो एक दो सौ छप्पन जी बी की स्टोरेज, प्रीमियम डिज़ाइन, एक लुक वाला स्मार्टफोन और एक ऐसा कैमरा स्मार्टफोन जिसके अंदर तुम नेक्स्ट लेवल की फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी कर सको। अगर टेलीफोटो लेंस हो तो भाई ज़्यादा सही रहेगा। एक पावरफुल प्रोसेसर रखा है जो कम से कम एक हैवी लेविंग मतलब हैवी लेवल की गेमिंग तुम करोगे और बड़े सारे ऐप्स को तुम एक साथ यूज़ कर सकते हो और भी बहुत कुछ। तो अब जो वो काले और सफ़ेद रंग का जो भी सब्सक्राइब बटन तुम्हारे स्क्रीन पे दिख रहा है उसे दबा दो ताकि तुम ऐसी इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस जो है डेली देखते रहो और जल्दी जल्दी मेरे 900 सब्सक्राइबर कंप्लीट करो। तो नंबर फाइव से स्टार्ट करेंगे हमेशा की तरह। नंबर फाइव पर हमने रखा है अपनी तरफ से वन प्लस ट्वेल्व आर. देखो वन प्लस ट्वेल्व आर के अंदर तुम्हें एक Qualcomm Snapdragon eight gen two का एस ओ सी देखने को मिलेगा एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ। सोलह जी बी तक की रैम ऑफर करता है। अगर तुम इसे पैंतालीस हज़ार में खरीदते हो तो तुम्हें इसका हाई एंड वेरिएंट मिलता है वन प्लस का। यूँ तो ये थर्टी से फोर्टी थाउजेंड में आता है, लेकिन अगर तुम इसका हाई एंड वेरिएंट ले रहे हो तो तुम्हें ये पैंतालीस हज़ार का मिलेगा। इसके अंदर सामने की side six point seven eight inches की एक एमोलेड डिस्प्ले है जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है। फुल एच डी प्लस की सपोर्ट है, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन है, ट्रिपल कैमरा सेटअप है, जैसे पचास मेगा पिक्सल का वाइड एंगल है, ट्वेंटी एक्स का डिजिटल जूम, आठ मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, दो मेगा पिक्सल का मैक्रो कैमरा है, फोर के तक की तुम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी जो इसका एक सोलह मेगा पिक्सल का वाइड एंगल लेंस है जो फ्रंट में लगा रखा है इन्होंने, वहाँ से तुम फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी है, सौ वाट की सुपर बी ओ सी चार्जिंग के साथ आती है, दो सौ छप्पन जी बी की इंटरनल स्टोरेज है जो नॉन एक्सपेंडेबल है, डस्ट रेजिस्टेंट, वाटर रेजिस्टेंस तुम्हें ये स्मार्टफोन देखने को मिलेगा। ओवरऑल इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले काफ़ी तगड़ी है, परफॉर्मेंस तो भाई नेक्स्ट लेवल की निकाल के देखा। हाई एंड वेरिएंट है भाई तो ज़्यादा स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, ज़्यादा रैम का ऑप्शन मिलता है, तो गेमिंग तुम बड़े आराम से कर सकते हो। बैटरी लाइफ और चार्जिंग काफ़ी तगड़ी है इसकी। आ, लेकिन यहाँ पर तुम्हें कैमरा के मामले में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर देखो एक एवरेज सा वाइड एंगल दे रखा है उन्होंने, एक माइक्रो कैमरा है जो जो एवरेज है, और सॉफ्टवेयर भी यहाँ पर थोड़ा सा उन्होंने क्या करा है कि तीन साल का ये जो है ये अपग्रेड देंगे उन्होंने कहा है, तीन साल का अपग्रेड बस यार, कम से कम मतलब पचास हज़ार पैंतालीस हज़ार किसमें भी देख जाओ तो यार कम से कम पाँच साल तक का तो सॉफ्टवेयर अपग्रेड अपन को मांगता ही है, ठीक है। नंबर फोर की तरफ जाएंगे। नंबर फोर पर हमने रखा है वीवो की तरफ से वीवो एक्स नाइन्टी। अगर तुम लोग भी एक मतलब ज़्यादा एडवांस लेवल की फोटोग्राफी करना चाहते हो तो तुम वीवो एक्स नाइन्टी को कंसिडर कर सकते हो। एंड्रॉइड थर्टीन के साथ MediaTek Dimensity nine two zero zero आता है, बारह जी बी तक की रैम है, सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचज़ की एमोलेड डिस्प्ले है, एक सौ बीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है। बाकी ट्रिपल कैमरा सेटअप है और डिस्प्ले जो है इसकी वो भी फुल फुल एच डी प्लस का सपोर्ट करती है। अब इसके कैमरा की तरफ बात करूँ तो देखो पचास मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल है, बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, बारह का ही एक और कैमरा अंदर लगा रखा है जो कि एक्चुअली में टेलीफोटो लेंस है, जहां से तुम ट्वेंटी एक्स का डिजिटल जूम और टू एक्स का ऑप्टिकल जूम देख सकते हो। डुअल कलर के एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी, फोर के तक की तुम वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फ्रंट में इन्होंने क्या करा है कि बत्तीस मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस दिया है और काफ़ी वाइड वाइड शॉट जो है लेकर आपको प्रोवाइड करता है। बैटरी यहाँ पर देखो चार हज़ार आठ सौ दस एम एच की है भाई, चार हज़ार आठ सौ दस एम एच की बैटरी को चार्ज करता है वन ट्वेंटी वाट का फ्लैश चार्जर, तो डरने की बात नहीं है बैटरी चार्जिंग के मामले में भी। दो सौ छप्पन जी बी की इंटरनल स्टोरेज है जो नॉन एक्सपेंडेबल है, पचास हज़ार दो सौ नब्बे रुपये में तुम्हें इसका बारह दो सौ छप्पन जी वाला वेरिएंट करंटली फ्लिपकार्ट पर देखने को मिल जाएगा। नंबर थर्ड पर हमने रखा है अमीरों के लिए एक अमीरों वाला स्मार्टफोन iPhone thirteen. iPhone thirteen या फोर्टीन तुम दोनों किसी को भी कंसिडर कर सकते हो। पचास हज़ार में तो iPhone थर्टीन मिल जाएगा, लेकिन सेल्स वगैरह में तुम देखोगे तो तुम्हें iPhone 14 भी पचास की रेंज में आता हुआ दिख जाएगा, तो सेल का वेट कर लेना।
iPHONE 13 देखो, यहाँ पर देखो तुम्हें आईओएस का फिफ्टींथ देखने को मिल जाता है version. Apple A fifteen bionic chipset है, काफ़ी तगड़ी चलती है, चार जीबी की रैम है, सिक्स पॉइंट वन इंचज़ की एक ओ एल ई डी डिस्प्ले दे रखी है, फुल एच डी प्लस का सपोर्ट वो भी करती है। और कैमरा सेटअप की बात करूँ तो भाई best in the class camera हैं तुम्हें देखने को मिलते हैं। डुअल कैमरा सेटअप है, बारह मेगापिक्सल का, पाँच एक्स का डिजिटल जूम, दो एक्स का ऑप्टिकल जूम, वाइड एंगल है, बारह मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, फोर के तक की वीडियो ट्वेंटी फोर एफ पी एस के ऊपर बना सकते हो। फ्रंट कैमरा देखो तो बारह मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, रेटिना फ्लैश के साथ आता है, फोर के तक की वीडियो तुम वहां से भी रिकॉर्ड कर सकते हो, दिक्कत नहीं आएगी। तीन हज़ार दो सौ सत्ताईस एम एच की बैटरी है, बीस वाट की फास्ट चार्जिंग है। भाई अब आईफोन है तो इतना कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ेगा। एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, नॉन एक्सपेंडेबल है, डस्ट रेजिस्टेंट वाटर रेजिस्टेंस देखने को मिलता है। और भाई सबसे बड़ी बात मैं तुम्हें सिंपल भाषा में बोलूँ तो भाई आईफोन है, सीधी सी बात है, ठीक है। और यहाँ पर तुम्हें मतलब देखो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, काफ़ी अच्छे कैमराज है इसके, बैटरी लाइफ भी काफ़ी सही निकल जाती है। लेकिन इसकी जो चार्जिंग है, वायर्ड और वायरलेस चार्जिंग दोनों दोनों काफ़ी स्लो हैं और रिफ्रेश रेट स्क्रीन तुम्हें नहीं देखने को मिलने वाली इस फ़ोन के अंदर। अगर लेकिन फिर भी तुम्हें अगर भाई मतलब iPHONE 13 लेकर के गांव में बोल दो iPHONE 15 ले रखा है भाई, किसी को क्या पता लग रहा है, नहीं वैसे ही कैमरास तो उनके नेक्स्ट लेवल के ही हैं। अब बात करेंगे अपने नेक्स्ट स्मार्टफोन की। नंबर सेकंड पर हमने रखा है Samsung Galaxy S twenty three FE। देखो Samsung Exynos two two zero zero है। अगर तुम लोग एक और बात तुम्हें यहाँ बता देता हूँ सबसे पहले तो यार, तुम्हें अगर Samsung Galaxy S twenty three FE नहीं लेना है तो तुम लोग एस ट्वेंटी टू को भी कंसिडर कर सकते हो या एस ट्वेंटी थ्री को भी के साथ भी जा सकते हो, वो दोनों भी best in the class smartphones है सैमसंग की ही तरफ से। देखो एंड्रॉयड थर्टीन के साथ आने वाला सैमसंग का ये एस ट्वेंटी थ्री फी जो है ये Samsung Exynos twenty two zero zero processor के साथ आता है। एट जी बी की रैम है, सिक्स पॉइंट फोर इंचज़ की dynamic M L two X display front में लगा रखी है, मतलब आगे वाली साइड पर डिस्प्ले फ्रंट में तो होती है। फुल एच डी प्लस का सपोर्ट करता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेशर देता है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है, ट्रिपल कैमरा सेटअप इन्होंने यहाँ दे रखा है, काफी तगड़ा कैमरा सेटअप इनका भी है। और यहाँ पर तुम्हें एक टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिलता है। देखो पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, एट मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो है जो थर्टी एक्स का डिजिटल जूम देता है, थ्री एक्स का ऑप्टिकल जूम है। यहाँ पर तुम पूरे की पूरी एट के तक की रिकॉर्डिंग कर सकते हो ट्वेंटी फोर एफ पी एस के ऊपर। और फ्रंट में तुम्हें एक काफ़ी अच्छा खासा कैमरा देखने को मिलता है जो दस मेगापिक्सल का है, और वहां से भी तुम फोर के तक की वीडियो थर्टी एफ पी एस के ऊपर बना सकते हो। अब तक का मैंने भाई कहीं देखा, मैंने तो इसी स्मार्टफोन में देखा भाई, वाह। पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है, पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ आती है, दो सौ छप्पन जी बी की इंटरनल स्टोरेज है, नॉन एक्सपेंडेबल है, डस्ट रेजिस्टेंट वाटर रेजिस्टेंस दोनों देखने को मिलता है। इसका अभी करंटली जो इसका ये वाला वेरिएंट है अपना तुम आठ जी बी रैम और जो एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज है, ये तुम्हें कम से कम फोर्टी थाउजेंड और फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर तुम इसके स्टोरेज वेरिएंट चेंज करते जाओगे ना तो इसकी प्राइसिंग भी तुम्हें बढ़ती हुई दिख जाएगी। बाकी तो देख छोड़ो भाई, इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी कॉम्पैक्ट स्मार्टफोन है, काफ़ी अच्छी डिस्प्ले है, परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ी निकाल कर देता है और कैमरास तो नेक्स्ट लेवल काम करते हैं। तुम्हें इसका चार्जर अलग से खरीदना पड़ेगा और जो चार्जिंग स्पीड है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्लो रहने वाली है। लेकिन भाई काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, एक पोटेंशियल फ़ैन फेवरेट स्मार्टफोन ये बन चुका है अभी अभी के टाइम में, ठीक है। सबसे हाई एंड वेरिएंट जो इसका है वो काफ़ी महंगा है, तुम इसके नीचे वाले वेरिएंट्स को भी देख सकते हो, ठीक है। बात करेंगे नेक्स्ट स्मार्टफोन की, नंबर वन की। नंबर वन पर हमने रखा है आई क्यू ट्वेल्व का I Q twelve, समझ रहे हो भाई। एंड्रॉयड 14 है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री का प्रोसेसर है, अब तक का सबसे तगड़ा प्रोसेसर स्मार्टफोन के अंदर तुम्हें देखने को मिलेगा। बारह जीबी की रैम है, सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचज़ की एक एमएल डिस्प्ले है जो फुल एच डी प्लस का सपोर्ट करती है और ये डिस्प्ले तुम्हें वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड करती है। कैमरा के मामले में भी काफ़ी तगड़ा काम करा है, एक पेरिस्कोप लेंस दे रखा है उन्होंने। देखो पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, पचास मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल है और सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का एक पेरिस्कोप लेंस दे रखा है जो थ्री एक्स का ऑप्टिकल जूम देता है। डुअल एलईडी फ्लैश है और एक एट के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग तुम यहाँ बड़े ही आसानी से कर सकते हो। फ्रंट में देखो तो सोलह मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस है जहाँ से तुम फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, वन ट्वेंटी वाट की फ्लैश चार्जिंग के साथ आती है। फाइव मतलब देखो दो सौ छप्पन जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, एक्सपेंडेबल तो नहीं है लेकिन डस्ट रिटर्न और वाटर रेजिस्टेंस भी देखने को मिलती है। बारह दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट इसका जो है अमेजोन के ऊपर पूरा फिफ्टी टू थाउजेंड का मिलता है, लेकिन अभी के टाइम में तुम्हें आई सी आई सी आई सी का बैंक क्रेडिट कार्ड यूज़ करोगे तो तुम्हें सीधा दो हज़ार रुपये का फ्लैट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो तुम्हें स्मार्टफोन बिल्कुल पूरा पचास हज़ार रुपये पड़ जाएगा। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आई पी सिक्सटी फोर की रेटिंग है, काफ़ी तगड़ी स्क्रीन देता है, कैमरास काफ़ी सही काम करते हैं, काफ़ी फाइन आउटपुट निकाल कर देते हैं तुम्हें, काफ़ी ज़्यादा फास्ट परफॉर्मेंस है इसकी और चार्जिंग स्पीड भी काफ़ी तगड़ी है, लेकिन वायरलेस चार्जिंग देखने को नहीं मिलने वाली, थोड़े से ब्लॉटवेयर यहाँ आ सकते हैं। ये एक तरह से परफॉर्मेंस का पावर हाउस है विद कैपेबल कैमरास। तो तुम लोग एक काम करो, आई क्यू को ट्वेल्व को मतलब कि अगर तुम खरीदने वाले हो तो बिल्कुल भी आई क्यू यूज़ मत करो, डायरेक्ट जो है इसे परचेज कर लो। चलो मैं मिलूंगा तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए तुम मेरे चैनल को करो सब्सक्राइब अगर हो नए। बस आज के लिए इतना ही। तुम्हारी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में तुम पूछ सकते हो।